Hello everyone, this is Gulnash Iqbal and welcome to my YouTube channel Gul study point. हमारा आज का टॉपिक है ode. ode एक literary term है। Ode, sonnet, elegy, lyrical ballad, ये इस टाइप के सारे literary terms हैं। तो इसकी मैं वीडियो पहले भी अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें सोनेट का सेपरेटली एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन अपनी वीडियो में ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, आप जाकर देख लीजिए। मैंने फॉर्म्स ऑफ literature की prose, poetry and drama, इन सभी की video in its types, prose and its types, drama and its types and poetry and its types की वीडियो जो है आप लोगों के लिए अपलोड की है। वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। ये जो वीडियो मैं आज बना रही हूँ ode, ये literary term है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत यूज़फुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं, अपने पॉइंट पर आते हैं। Ode, what is an ode? Ode क्या है? देखिए, ode is a type of lyric poem. Ode lyric poem का एक प्रकार है। It is written in praise and or celebration of an object. It is written, यह लिखी जाती है, इन प्रेज, तारीफ करने के लिए किसी की, एंड और सेलिब्रेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट, या किसी चीज़ के सेलिब्रेशन के लिए लिखी जाती है। ए प्लेस, वो सेलिब्रेशन या प्रेज जो है किसी प्लेस की हो, किसी स्थान की हो, या और, और एन एक्सपीरियंस या कोई अनुभव हो। देखिए, इसमें ode में क्या होता है, ode में जो है किसी व्यक्ति या वस्तु की तारीफ़ की जाती है या किसी, उम, जो है ओकेशन को सेलिब्रेट किया जाता है, किसी प्लेस की तारीफ़ की जाती है या अपने अनुभव को व्यक्त किया जाता है। Ode is used for glorifying someone. Ode is used, ode का प्रयोग किया जाता है फॉर ग्लोरीफाइंग समवन, किसी की तारीफ़ करने के लिए, किसी की प्रशंसा करने के लिए। Ode originated in ancient Greece. Ode origin, originated कहाँ हुई थी, इसका विकास कहाँ हुआ था? एंशिएंट ग्रीस में, प्राचीन ग्रीस में। अब देख लेते हैं हम types of ode. Ode कितने प्रकार के होते हैं। देखिए, types of ode, ode तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? Pindaric ode, नंबर दो है horation ode और नंबर तीन है irregular ode. देखिए, Pindaric ode जो होता है वो follow the rules of Pindar, ये पिंडर के रूल को फॉलो करता है। जो horation ode है ये होरेस के रूल को, कन्वेंशंस को फॉलो करता है। और जो irregular ode है इसमें जो है राइम का यूज़ किया जाता है। अब इनका सेपरेटली डिस्क्रिप्शन मैं आप लोगों को बता रही हूँ, इसलिए वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप ना करें, वरना तो आपको जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स मैं बात बात में बता रही हूँ, बार बार बता रही हूँ, वो आपसे छूट जाएंगे। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और पूरा देखें। देखिए मैंने आपको बताया है जैसे ode तीन काइंड्स के होते हैं, तीन प्रकार के, Pindaric ode, Horatian ode and irregular ode. तो सबसे पहले हम अपना फर्स्ट पॉइंट को ले लेते हैं, pindaric ode. देखिए Pindaric ode is the oldest type of ode. Pindaric ode जो है वो ode का सबसे प्राचीन टाइप है, मतलब प्रकार है। Pindar was an ancient Greek poet. Pindar जो थे, ये जो pindaric ode है इसका जो नाम पड़ा, ये एक पोइट थे पिंडर, इनके नाम पर पड़ा। Pindar was an ancient Greek poet. Pindar एक एशियन ग्रीक पोइट थे। Pindaric ode is written to celebrate someone's victory. Pindaric ode, Pindaric ode is written लिखी जाती है टू सेलिब्रेट समवंस विक्ट्री, किसी व्यक्ति की सेलिब्रेट विक्ट्री, जीत को सेलिब्रेट करने के लिए। Pindaric ode had music and dance. Pindaric ode में म्यूजिक और डांस भी किया जाता है। The structure of Pindaric ode has three stanza. जो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है pindaric ode का, इसमें थ्री स्टेंजाज होते हैं। The name of three stanzas are, इन तीनों स्टेंजाज के नाम है स्ट्रोफी, एंटी स्ट्रोफी एंड ईपोड। देखिए ये जो पॉइंट है ये बहुत याद करने के लिए है, आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये आपको याद रखना है। pindaric ode के तीन स्टेंजाज होते हैं, उन तीनों स्टेंजाज के नाम क्या है, स्ट्रोफी, नंबर दो एंटी स्ट्रोफी और नंबर तीन ईपोड। ठीक है। The poem of John Keats name ode to autumn followed this structure. जो ये स्ट्रक्चर है स्ट्रोफी, एंटी स्ट्रोफी और ईपोड का, इस स्ट्रक्चर को जॉन कीट्स ने फॉलो किया अपनी ode में, ode टू ऑटम में। Mostly poets follow this Pindaric structure writing their odes. जो ज़्यादातर कवि क्या करते हैं कि इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं, यानी कि स्ट्रोफी, एंटी स्ट्रोफी और ईपोड वाले स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं। ये स्ट्रक्चर pindaric ode स्ट्रक्चर भी कहलाता है। The progress of poesy, Thomas Gray is the the progress of poesy, ये जो ode है ये थॉमस ग्रे के द्वारा लिखी गई है।
Example of pindaric ode, ये जो है progress of poesy Thomas Gray की, ये भी एक pindaric ode का एग्जाम्पल है। Intimation of immortality from reflection of early childhood, ये जो ode है जिसका मैंने अभी नाम बोला है, intimation of immortality from reflection of early childhood, ये विलियम वर्ड्स की वर्ड्सवर्थ की एक ode है और ये भी एक good example of pindaric ode, ये भी एक इरेगुलर pindaric ode का अच्छा एग्जाम्पल है। This ode is written is irregular pindaric tradition, ये ode लिखी गई है in irregular pindaric tradition, irregular pindaric tradition में। नेक्स्ट आती है हमारा horation ode. देखिए मैंने तीन काइंड्स आपको ode के बताए हैं, pindaric ode, horation ode और irregular ode. तो मैंने जो सबसे पहले pindaric ode के बारे में आपको समझाया, आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा और आप लोगों की समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, horation ode. Horatian ode, Horace was a Latin poet. Horace जो है एक लैटिन पोइट थे। देखिए pindaric ode का नाम भी पिंडर के नाम पर पड़ा, horation ode का नाम होरेक के नाम पर पड़ा। ऑन हिज नेम, उनके नाम पर this type ode is called Horatian ode. इस तरह की ode को horation ode कहा जाता है उनके नाम पर ही। Horatian odes are written into quatrains. Horatian odes जो है क्वाट्रेंस में लिखी जाती थी। क्वाट्रेंस किसे कहते हैं? स्टेंजा ऑफ फोर लाइंस, चार लाइन के स्टेंजा को, मतलब जब ode चार चार लाइनों में लिखी जाए, जब चार लाइन का एक स्टेंजा हो तो उसे क्वाट्रेन कहते हैं। दो लाइन के स्टेंजा को क्या कहते हैं? Couplet. And couplet two line stanza और टू लाइन स्टेंजा में लिखा गया है। देखिए जो pindaric ode है वो किसी की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए मना लिखी जाती है, है ना। horation ode क्या है? horation ode जो है एक, होरेस जो होता है एक लैटिन पोइट थे। Horatian odes are written to quatrains. Horatian ode quatrains और कपलेट में लिखी जाती है। क्वाट्रेंस कहते हैं चार लाइन के स्टेंजा को और कपलेट कहते हैं दो लाइन के स्टेंजा को। नेक्स्ट है हमारा irregular ode. देखिए irregular ode, English odes are written in irregular structure. English odes जो हैं, अब इनके बाद हमारे आती है English odes. English odes जो हैं वो इरेगुलर स्ट्रक्चर में लिखे जाते हैं। In irregular odes poet uses rhyme scheme, और इरेगुलर ओड्स में पोइट क्या करते थे, इसमें राइम स्कीम का यूज़ करते थे। There is no structure of irregular odes, इनका कोई स्ट्रक्चर नहीं था। देखिए जैसे इसमें स्ट्रक्चर दिखाया है, क्वाट्रेन और कपलेट होता है, लेकिन इसमें कोई स्ट्रक्चर नहीं होता, सिर्फ राइम स्कीम होती है।
So it's called regular irregular ode, इसीलिए इसको irregular ode कहा जाता है। Irregular ode is properly differ from Pindaric ode and Horatian ode. जो हमारा irregular ode है ये पूरी तरह से pindaric ode और horation ode दोनों से डिफरेंट है, अलग है। Irregular ode doesn't follow the structure of Pindaric ode and Horatian. Irregular ode जो है वो pindaric ode और horation ode की तरह स्ट्रक्चर को फॉलो नहीं करता है। Ode to the West Wind, Ode to the West Wind P B Shelley के द्वारा लिखी गई है। Is written following the rule of irregular ode. ये एक irregular ode है क्योंकि इसने irregular ode के रूल्स को फॉलो किया है। कौन सा ode है जो इरेगुलर है? Ode to the West Wind. और लिखा किसने है? पर्सी बिशी शैली ने। So it is irregular ode, इसलिए ये irregular ode है। Irregular ode has how many stanzas? There is not boundation. Irregular ode में कितने भी स्टेंजास हो सकते हैं, देयर इज़ नो बाउंडेशन, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। देखिए ये लास्ट पॉइंट मैं आपको बता रही हूँ जो आपको याद रखना है। Edmund Spenser wrote the earliest ode in English. जो सबसे अर्लीस्ट ode English में लिखी थी वो किसने लिखी थी? एडमंड स्पेंसर ने। और उस ode का नाम क्या था? Epithalamium and Prothalamion. Epithalamium and Prothalamion ये ode जो है एडमंड स्पेंसर ने लिखी थी। ये अर्लीस्ट ode of English है। तो you have to remember this point, okay. तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको ode के बारे में बताया। आई होप आप लोगों को ode के बारे में प्रॉपर जानकारी मिल गई होगी, ode के बारे में आप समझ चुके होंगे। और मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों को सोनेट के बारे में समझाया था, सोनेट के काइंड्स, सोनेट का ओरिजिन कहाँ हुआ, ये सारी चीज़ें आपको समझाई हैं। तो अब बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो को पसंद आई हो अगर आपको तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी करें। तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, बाय बाय, टेक केयर।